आज शाम को ये सारे ही जो कार्य बाकी हैं व्यवस्थित तौर पर कर दूंगा, मिनट मिनट का हिसाब लगा दिया है। कल का रूटीन भी एक मेंटल फ्रेम के साथ में बना दिया है जिसको पेपर पर स्ट्रक्चर कर देंगे और उसी अनुसार चलेंगे और ये कार्य तो बड़ी ही सरलता से पूरे हो जाएंगे। फिर एक गैप है, कई बार व्यक्ति कामकाजी जीवन और पारिवारिक स्थितियों के साथ में ऐसे मेंटल फ्रेम एस्टेब्लिश करता है जिसको पेपर क्लियर अप्रोच में भी रखता है। अगला दिन आता है, 30 से 40% काम होते हैं और 60% कार्य अधूरे रह जाते हैं। वर्षों से ये प्रक्रिया साथ में चलती आई है। व्यक्ति खुद के ऊपर ही इल्ज़ाम लगाता है कि आलस्य घेर लेता है, न जाने क्यों हम काम को टाल लेते हैं, प्रोक्रेस्टिनेशन की एक अप्रोच क्यों निकल कर आ जाती है। शनिदेव जब भी सातवीं दृष्टि से, दसवीं दृष्टि से या फिर तीसरी दृष्टि से दशम भाव को देखते हैं तो कई बार व्यक्ति आलस्य मिश्रित नैराश्य के साथ में होता है। ये बात अलग है, परंतु व्यवहारिक स्तर के ऊपर हम ऐसा क्या करें जहाँ से धीरे धीरे जो ये आलस्य के मार्ग हैं ये टलते चले जाएं। मन की अवस्थाएं जो हावी है और मस्तिष्क हृदय के साथ में मिलकर जो गतिविधियां आगे के लिए संपादित करना चाहता है वो गौण क्यों हो जाती है। जब एक बार व्यक्ति इसका उत्तर ढूंढने की तरफ जाता है और रिव्यू करने के अप्रोच के साथ में होता है, जैसे मीटिंग्स में रिव्यू होता है, क्या किस वजह से नहीं हो पाया, सरकमस्टांसेस क्या थी, सिचुएशंस क्या थी, क्या हमारे पास में पूरे के पूरे एफर्ट लगाने के अप्रोच थे और क्यों हम चूकते चले गए। जब एक बार ये स्पष्टता आती है तो धीरे धीरे व्यक्ति जहाँ जहाँ गलती करता है, जिस वजह से अपने रूटीन में स्ट्रक्चर्ड नहीं हो पाता, उसको पता लगाने का प्रयत्न करता है कि हाँ, इस समय दिवस में हमारी एनर्जी बहुत डाउन होती है, यहाँ एनर्जी के हायर फ्लो के साथ में होते हैं, जब निद्रा पूरी नहीं होती तो ये परेशानी निकल कर आती है। वहीं से व्यक्ति धीरे धीरे अपनी ही अप्रोच को डिकोड करता हुआ सॉल्यूशन के मेजर्स को लेकर आता है और जब सॉल्यूशन के मेजर्स को लेकर आता है तो ये प्रोपोर्शनेट क्लैरिटी अपने साथ में बनती चली जाती है कि कहाँ कहाँ पर हमें सुधार की गुंजाइशों के साथ में चलना है। जब व्यक्ति एक काम के सिरे को अपने साथ में जोड़े, उसको पूरा करे, अगले दिन थोड़ा सा और कामकाज को बढ़ाने वाला हो, महीने भर उसी रूटीन के साथ चले, उसके बाद में नेक्स्ट लेवल के साथ में कुछ और एड ऑन करे, तो जो कैलिबर को एक तरह से इंक्रीमेंटल गेन मिलना होता है, आलस्य को जो दूर हटना होता है, रुचि को जो बढ़ना होता है, प्रयत्न को जो आसमान छूना होता है, वहीं से काम को टालने की प्रवृत्ति हटती चली जाती है। एक बार जो हमने कागज़ कलम के साथ में निर्धारित कर लिया कि इन कार्यों को तो पूरा करना ही है, और सुबह सूर्य उपासना के साथ में अपनी संकल्प शक्ति को प्रखर करते हुए कहा कि नहीं, इन कार्यों को पूर्ण करेंगे और पूरी ऊर्जा के साथ में चलने वाले होंगे, वहीं से आप विश्वास कीजिए परिवर्तन आने लगते हैं। सूर्य उपासना के साथ में संकल्प को दोहराया कि हम यथार्थ के साथ में इन सारे कार्यों को आज पूर्ण करने की तरफ जा रहे हैं। आपके दीप्तमान तेज को, आत्मा के कारकाधिपति की स्थितियों को भीतर तक आत्मसात करते हुए जब व्यक्ति ऐसी व्यवस्थाओं की ओर चलता है तो परिवर्तन उसके समक्ष निरंतर निकल कर आने वाले होते हैं। बहरहाल इन सारी चर्चाओं के बाद एवं साथ हम आपके समक्ष 25 FEBRUARY 2024 का दैनिक राशिफल लेकर उपस्थित हुए हैं। चंद्रमा सिंह राशि स्थान में पूर्व फाल्गुनी नक्षत्रीय परिधियाँ, फाल्गुन मास कृष्ण पक्ष अब अपनी गति संचरणीय व्यवस्थाओं के साथ में चलायमान रहेगा। वहीं रविवार दिवस विशेष की स्थितियां और हम दैनिक राशिफल की शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। अवकाश के इस दिवस विशेष में जो अधूरे कार्य हैं उनकी पूर्ति की पूरी पूरी संभावनाएं आपके लिए रहेंगी। चंद्रमा पंचम भावस्थ ही है, इस वजह से ऊर्जा के अक्षुण्ण केंद्र बिंदु को आप अपने साथ में लेकर चलने वाले होंगे। लाभ के सिरों में पूरी पूरी वृद्धि की गणनाएं आपके साथ व्यवस्थित स्वरूप में निकल कर आती है। जो भी महानुभाव धार्मिक यात्रा या कोई भी ऐसी यात्रा की ओर जाना चाहते हैं जहां घर परिवार का साथ सहयोग लगातार बना रहता है, वहां से भी रविवार आपके लिए शानदार स्थितियों को निर्मित करता चला जाएगा। आत्मविश्वास में प्रखर वृद्धि के प्रतिमान आपके लिए बने रहने वाले होंगे, इसमें कोई भी नकारात्मकता घर करने वाली नहीं है। वहीं मंगल प्रधान राशि के महानुभावों को चाहिए कि आप छोटी-छोटी बातों में खुद को बहुत अधिक उलझाने से बचते चले जाइएगा। स्पष्टता भरे संकेत इस बात के भी रखें कि इच्छा शक्ति आपके साथ निरंतर प्रवाहमान क्रम को लेकर चलती चली जा रही है। वृषभ राशि, देखिए आज एंग्जाइटी ड्रिवन अप्रोच से खुद को दूर करके चलने का प्रयत्न करें। कोई भी नए कार्य की शुरुआत हो रही है तो उसमें अपनी ऊर्जा को अक्षुण्ण स्तर के ऊपर बनाकर चलते चले जाना आपके लिए आवश्यक रहेगा। खुद को जितना अच्छे से आप मैनेज कर पाएंगे उतने ही बेहतर परिणामों की प्रतिध्वनि एवं आभा अपने साथ में आप जोड़ने वाले रहेंगे। शुक्र प्रधान राशि के महानुभावों को चाहिए कि हम जो कई बार छोटी-छोटी बातों में अटकाव एवं भटकाव महसूस करते हैं, अपने कार्यों के साथ में गतिशीलता निकल कर नहीं आ पाती, उस ओर बढ़ने का पूरा पूरा प्रयत्न आप कीजिएगा। बेसलेस फियर की अप्रोच से जितना बचकर आज आप चलेंगे उतनी ही बेहतरी है। हालांकि आज के दिवस में भूमि संबंधित कामकाज में थोड़ा सा धीमापन बनाकर आप रखें और वहीं रविवार के इस दिवस विशेष के साथ में खुद से मुलाकात आवश्यक है जो लंबे समय से अधूरी रह रही है। इस एक मूल मंत्र को भी अपने साथ ज़रूर आप रखिएगा। मिथुन राशि, धनागमन में वृद्धि है। भाग्य का सहयोग आपके साथ गतिशीलता के स्वरूप में निरंतर बना हुआ है। सिचुएशनल बेसिस पर जितना अवेयर होकर आप चलेंगे उतनी ही पॉजिटिविटी आपके लिए यहाँ पर सामने आती चली जाएगी।
कोई अनौपचारिक तौर पर हो रही वार्ता है, वो भी जीवन यात्रा को सफलता एवं समृद्धि के प्रतिबिंब के साथ में जोड़ने वाली हो सकती है। इच्छा शक्ति प्रभावी तौर पर आपके साथ बनी हुई है। भाइयों तथा मित्रों का सहयोग भी यहाँ पूर्ण रूपेण आपके साथ में बना रहने वाला होगा। ये वो अंतराल है जहाँ विदेश संबंधी कार्यों में भी व्यवस्थित वृद्धि के अंकित प्रतिबिंब आपके साथ में चलने वाले रहेंगे। बुध प्रधान राशि के महानुभाव छोटी छोटी बातों में खुद को नकारात्मकता के सिरों के साथ जोड़ने से बचते हैं तो ज़्यादा बेहतरी यहाँ अवस्थित रहने वाली रहेगी। कर्क राशि, धनागमन में वृद्धि व्यापारिक जीवन के साथ में बनी हुई है। आप अपने जोशो खरोश के साथ में आगे बढ़ रहे हैं। जो रूटीन आपने एस्टेब्लिश करके रखा हुआ है, जिस अनुशासन की वजह से आप जाने गए हैं, वहाँ पर अब आपके लिए चहुं ओर से प्रशंसा योग्य शब्द आज मिलने वाले होंगे। तो वहीं किसी यात्रा को लेकर आप उत्साहित हैं, आज वो उत्साह और अधिक बढ़ सकता है। तैयारियों को और अच्छे से आगे बढ़ाने का प्रयत्न आप करते चले जाइएगा। रचनात्मक क्षेत्र विशेष के साथ में वृद्धि है। ठहराव आप अपने मन के भीतर बड़ी ही गहराई से लेकर चलने वाले रहेंगे। चंद्रमा प्रधान राशि के महानुभावों को चाहिए कि रिसर्च संबंधी कामकाज में जो बेटरमेंट के फोल्ड आप देखना चाह रहे थे, वो और अधिक तीव्रगामिता के साथ में आपको आगे की तरफ लेकर चलते चले जाएंगे। स्पष्टता रखें कि थ्रॉट इन्फेक्शन को रिलेट करते हुए प्रॉब्लम से पूरे तरीके से सावधान रहकर आगे बढ़ना है। वहीं चर्चा करते हैं हम सिंह राशि की। प्रथमतया आत्मविश्वास में तो वृद्धि है ही, नए कामकाज की शुरुआत में भी आज का दिवस विशेष अंकित सफलताओं को धारित स्वरूप में आपके साथ लेकर चल सकता है। आध्यात्मिक तौर पर प्रगति मन को संतुष्टि के वाहक क्रम देती चली जा रही है, जहां से आपकी यात्रा और अधिक बेहतरी के प्रतिबिंब को स्थापित करने वाली होगी। जो भी महानुभाव लंबे समय से किसी कार्य में अटकाव एवं भटकाव महसूस कर रहे थे, उनके लिए भी सुधार की अंकित स्थितियां साथ साथ चलती चली जा रही है। ये भी एक विशेष स्तर है जो आपके साथ में बना हुआ है। स्टॉक मार्केट संबंधी कामकाज में भी अटमोस्ट पॉजिटिविटी की ड्रिवन अप्रोच को आप अपने साथ में लेकर चलने वाले रहेंगे। ये स्पष्टता के स्वरूप आप ज़रूर बनाकर रखिएगा। और वहीं निवेदन है आपसे कि आप यदि सोलर संबंधी कामकाज, इलेक्ट्रॉनिक संबंधी कोई भी और कार्य क्षेत्र के साथ में है, बड़े परिवर्तन के प्रतिबिंब आप अपने साथ में लेकर चलने वाले हो सकते हैं। कन्या राशि, खर्चों पर नियंत्रण रखने का पूरा पूरा प्रयत्न करते चले जाइएगा आज। वहीं जो भय की स्थितियां कामकाजी स्तर के साथ बनी हुई होती है, उनको पहले हटाएंगे, फिर अपनी यात्रा को आगे बढ़ाने वाले होंगे। ये मूल मंत्र स्थापित करके आप ज़रूर चलें।
जो भी महानुभाव आध्यात्मिक तौर पर लंबे समय से प्रगति के प्रतिबिंब नहीं देख पा रहे थे, उनके लिए भी ये अंतराल विशेष तौर पर बेहतरी लेकर आने वाला होगा। इच्छा शक्ति प्रभावी स्तर पर आपके साथ में गतिमान होती चली जा रही है, कोई भी दुविधा नहीं। बुध प्रधान राशि के महानुभावों को चाहिए कि इस दिवस विशेष में छोटी छोटी बातों के साथ जो रुकावट और थकावट निकल कर आती है, उससे मुक्त रहकर चलने का पूरा पूरा प्रयत्न आप ज़रूर करने वाले रहें। बुध प्रधान राशि के महानुभावों को कमीशन संबंधी कामकाज में बेहतरी, तो कहीं लंबे समय से आप प्रयासरत स्थितियों को अपने साथ में लेकर चल रहे थे, वहाँ से भी अनुपम आभा कामकाज की पूर्णता के निकल कर आने वाली हो सकती है। तुला राशि, सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में वृद्धि है। रुकावटों एवं बाधाओं से मुक्त होकर आप निरंतर तौर पर गतिमान होते चले जाएंगे। आपके इंट्यूशंस के साथ में पॉजिटिविटी के फ्रेम एस्टेब्लिश हो रहे हैं। जो भी महानुभाव यहाँ कम्युनिकेशन में रिएक्टिव मेजर्स फील कर रहे थे, उन्हें भी बड़े ही धीमेपन के साथ में अपनी जर्नी को एस्टेब्लिश करके बढ़ना चाहिए। गृहस्थ पक्ष का सहयोग पूर्णकालिक तौर पर आपके साथ में यहाँ बना रहने वाला होगा। वहीं पर जिस भी अवस्था के साथ में आपको संघर्ष करना पड़ रहा है, हम वहाँ से मैदान छोड़ने वाले नहीं होंगे, पूरे तरीके से वहीं डट कर रहने वाले होंगे। ये आभा अपने साथ में आप ज़रूर विस्तारित स्वरूप में लेकर चलने का प्रयत्न करें। जो महानुभाव पुनः शिक्षा संबंधी क्रम के साथ में जुड़ना चाहते हैं, रविवार संबंधी दिवस विशेष आपकी यात्रा को एक अलग सामर्थ्य प्रदान करता चला जा रहा है, जहाँ से रुकावटें तथा बाधाएं आपके मार्ग में नहीं हैं। वृश्चिक राशि, इच्छा शक्ति प्रभावी तौर पर आपके साथ में बनी हुई है। मानसिक सुख में वृद्धि रहने वाली होगी। आत्मविश्वास अपनी गतिशीलता को और अधिक व्यवस्थित करके आगे बढ़ता चला जा रहा है। माता-पिता के साथ संबंधों में आप एक सोच के स्तर को वात्सल्य के स्वरूप में लेकर ज़रूर चलिएगा। वही निवेदन है कि मस्कुलर पेन से संबंधित समस्याओं से काफ़ी हद तक सावधानी बरतें। आज जो भागदौड़ है वो पारिवारिक स्तर पर भी है और कामकाजी स्तर पर भी है, वहीं से खुद को व्यवस्थित करना होगा। जो कई बार लोगों के द्वारा धोखे की स्थितियां निकल कर आती है, हम प्रोएक्टिव बेसिस के ऊपर कितना संभले हुए हैं, इस एक बात को अपने भीतर तक आप स्थापित करके चलने का प्रयत्न ज़रूर करने वाले रहें। और वहीं जो भी महानुभाव यहाँ किसी बड़े कार्य की स्थितियों की ओर जाना चाहते हैं, आज का दिवस विशेष आपके लिए संबल के विशेष स्वरूप को लेकर चलने वाला रहेगा। उतार चढ़ाव की गणना बिल्कुल भी नहीं। धनु राशि, भाग्य का सहयोग है। आध्यात्मिक तौर पर प्रगति के प्रतिबिंब आप स्वयं के लिए निरंतर तौर पर उजागर करते हुए आगे बढ़ते चले जाएंगे। जो भी महानुभाव यहाँ अपनी क्षमताओं के साथ में जुड़कर जीवन की यात्रा को आगे बढ़ाना चाहते हैं, उनके लिए भी संतुष्टि के स्वरूप मुखर स्तर पर निर्धारित होकर चल रहे हैं।
बृहस्पति प्रधान राशि के महानुभावों को चाहिए कि आज आप यात्राओं के साथ में संतुष्टि प्राप्त करते चले जाएं। जो भी कार्य यहाँ आपके द्वारा ही पूरा हो सकता है, सहज तौर पर उसकी पूर्ति में हम लगे रहें। अपनी जिम्मेदारी का अक्षरशः निर्वहन का आधार बनाकर रखें। ये मूल मंत्र ज़रूर आप अपने भीतर तक रखने का प्रयत्न करते चले जाइएगा। और वहीं पर जो भी आप अपने कामकाजी स्तर के साथ बड़े परिवर्तन करना चाहते हैं, उसमें भी सम्यक स्तर के ऊपर सकारात्मकता देखकर आगे बढ़ने की ज़रूरत आपके लिए रहेगी। वहीं मकर राशि, सर्वप्रथम नए कार्यों की शुरुआत में थोड़ा सा संभल कर चलने का प्रयत्न करें। जल्दबाजी आज आपके लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। जो भी महानुभाव कम्युनिकेशन और मार्केटिंग संबंधी कामकाज के साथ जुड़े होते हैं, आप अपनी मेंटल प्रिपरेशन किसी ओहदे वाले व्यक्ति से मिलने जाने से पहले बहुत अच्छे से करते चले जाइएगा। इस समय अंतराल के साथ में चलते हुए खुद को जितना अच्छे से आप कन्विंस करते हुए आगे बढ़ेंगे, उतने ही बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट्स इवॉल्व करते चले जाएंगे। तो वहीं स्पष्टता इस बात की भी रखिएगा कि आपके लिए कहीं ना कहीं मेडिकल और टेक्निकल फील्ड संबंधी कामकाज के साथ में नित नए आयाम समक्ष निकल कर आ सकते हैं। बस अपनी ऊर्जा के साथ में आगे की ओर स्वयं को गतिमान करने की ज़रूरत रहेगी। ये वो अंतराल है जहाँ पर आपको अपने लिए छोटी-छोटी बातों के साथ में कहीं नकारात्मक होने की ज़रूरत नहीं है। अपनी पूरी ही ऊर्जा को व्यवस्थित क्रम के साथ में हम रखने का प्रयत्न करेंगे। शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि व्यापारिक जीवन में बेहतरी के प्रतिमान आपके लिए स्थापित है। गृहस्थ पक्ष का सहयोग भरपूर सिरे के साथ में आपके लिए बना रहने वाला होगा। जो भी महानुभाव आपके कार्यों में अटकाव उत्पन्न करने का प्रयत्न कर रहे थे, अब वो भी धीरे-धीरे साइडलाइन होते चले जा रहे हैं। ये याद रखिएगा कि जिस कार्य के साथ में आपके जुड़ाव की स्थितियां बड़ी ही गतिशीलता के साथ में निकल कर आ चुकी है, उनके साथ में और गहराई के साथ में आपको बढ़ना चाहिए। यहाँ पर जिस कार्य के साथ आपके भावी भविष्य की उम्मीदें जुड़ी हुई है, रविवार के दिवस में उसके नींव को रखा जा सकता है। स्पष्टता रखिएगा कि जब भी जीवन यात्रा के साथ में व्यक्ति को लोगों के माध्यम से संबल मिल रहा हो, तो वो बल इस यात्रा को और अधिक बेहतर बनाता चला जाता है। लेखन संबंधी कामकाज में आज किसी भी स्तर के साथ में आपको अपनी प्रगति की तरफ जाना है, एकाग्रता के निर्धारित क्रम के साथ में गतिमान होना है, वहाँ से भी आप खुद को नए सिरे देते चले जाएंगे, इसमें कोई भी रुकावट एवं बाधा सामने नहीं। मीन राशि, स्वास्थ्य के प्रति सजग रहकर चलिएगा। विदेश संबंधी कार्यों के साथ में वृद्धि के प्रतिबिंब आपके लिए बने रहने वाले होंगे। जो भी कार्य आप अपने हाथ में ले रहे हैं, उसके अंतिम छोर के निर्वाह की तरफ आप बढ़ने का प्रयत्न करें। मानसिक स्तर पर संतुष्टि के प्रतिबिंब आपके लिए निरंतर रहने वाले रहेंगे, इसमें कोई भी रुकावट तथा बाधा नहीं है। संघर्षों के बावजूद भी अवस्थाएं सामने है। और वहीं शत्रु पक्ष बाहरी स्तर पर हावी नहीं है, भीतरी स्तर पर ज़्यादा हावी है। इस एक बात को अपने साथ में बड़ी गहराई से लीजिएगा। अपनी क्षमताओं के प्रवाहमान क्रम को गतिमान करके आगे की ओर बढ़ना सुव्यवस्थित अवस्था का एक प्रमुख स्वरूप आपके लिए कहा जाएगा। और वहीं जो भी महानुभाव स्टॉक मार्केट संबंधी कामकाज में है, रविवार के दिवस में कैसे प्लानिंग को आगे लेकर चलना है, इस एक मनोवृत्ति को स्थापित करते हुए ज़रूर गतिमान रहें। तो ये था 25 FEBRUARY 2024 का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होने का प्रयत्न करते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।